नमस्कार दोस्तों, UP ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम गैस के बर्नर को साफ़ करना सीखेंगे। चलिए हम गैस की बर्नर को आसानी से साफ़ कर लेते हैं। इसे साफ़ करने के लिए हमें विनेगर चाहिए। आपके पास यदि सफ़ेद वाला विनेगर हो तो सफ़ेद वाला डालें। हमारे पास ये काला वाला विनेगर है, हम इसे डाल देते हैं। एक कटोरी में हम इसे निकाल कर ले लेंगे। हम इस कटोरी में विनेगर निकाल दिए और अब ये बर्नर को हम इसमें डाल देंगे। डालकर इसे हमें 1 घंटे तक इसी तरह से छोड़ देना है। उसके बाद हम इसे साफ़ करेंगे। ये बहुत ही आसानी से एकदम नए जैसा चमकने लगेगा। हम इसे इसी विनेगर में डालकर छोड़ देंगे। 1 घंटे बाद हम इसे साफ़ करेंगे। दोस्तों, हमें बर्नर को विनेगर में भिगोए हुए आधा घंटा हो चुका है। अब हम इस बर्नर को उल्टा करके भिगो देंगे, जिससे बर्नर अच्छे से साफ़ हो जाए। अब इसे आधे घंटे तक भीगे रहने देंगे। उसके बाद हम इसे टूथब्रश के सहायता से साफ़ करेंगे। दोस्तों, ये गैस की बर्नल को हमें भिगोए हुए 1 घंटे हो चुके हैं। हम विनेगर में 1 घंटे पहले इसे भिगोए थे, बीच में हम इसे पलट दिए थे। चलिए अब हम इसे साफ़ कर लेते हैं। इसे साफ़ करने के लिए सबसे पहले हम एक ख़राब टूथब्रश लेंगे और उससे टूथब्रश से इसे इस तरह से रगड़ेंगे। इसी तरह से हम बर्नर को अच्छे से रगड़ के साफ़ करेंगे। आप देख सकते हैं बर्नर से ये काली काली गंदगी निकल रही है। हमें चारों तरफ इसे अच्छे से ब्रश से साफ कर देना है। उसी तरह से हमें नीचे भी साफ कर देना है। अब हम इसे इसी विनेगर से धो लेंगे।
ये इतनी सारी गंदगी इस बर्नर से निकली है। अब हम बर्नर को धुलेंगे। बर्नर को धुलने के लिए हमने ये बर्तन मांजने का सोखता लिया है, इसे हम इस तरह से इसे साफ कर लेंगे। उसके बाद हम इसे कटोरी में या टोटी के पास ले जाके धुल देंगे। हम फिर से कटोरी में पानी लेंगे साफ और उसमें धुल देंगे। दोस्तों, ये बर्नर हमारा साफ हो गया है। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये हमारा बर्नल अच्छे से साफ हो चुका है। पहले कितना ज़्यादा काला था, अब ये नए जैसा चमक रहा है। अब हम इसे पानी में से निकाल देंगे और सूखे साफ कपड़े से इसे पोंछ देंगे अच्छे से। हमें इस तरह के कोई सूती कपड़े लेकर इसे अच्छे से पोंछ देना है। उसके बाद हम इसे गैस में लगा देंगे। आप भी इसी तरह से आसानी से बर्नल को साफ़ कर सकती हैं बिना कोई मेहनत के। यदि आपको बर्नर साफ़ करना हो तो आप भी वीडियो में बताई गई जानकारी को फॉलो करेंगे तो आपका भी बर्नल एकदम साफ़ हो जाएगा। धन्यवाद।